नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, यदि आप गन्ने की खेती करते हैं या अन्य फसल भी आप लगाते हैं और आपको लगता है कि ये भी एक फ़ायदे का सौदा अब फ़िलहाल नहीं रहा है तो इसके अलावा भी जिन किसान भाइयों के पास कम ज़मीन है तो उनके लिए मैं एक ऐसी फसल लेकर आया हूँ। उसके बारे में मैं आपको पूरी डिटेल से जानकारी दूँगा कि कैसे ये लगाई जाती है, किस तरह की ज़मीन में ये उगाई जा सकती है और ये जो फसल होगी इसमें लागत कम होगी, कम देखभाल होगी और इससे जो आपको लाभ होगा वो बहुत ज़्यादा होगा। तो इसी की मैं आपको आज की वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ। तो इसका फसल का जो नाम है वो है थाई एप्पल बेर, यानी कि एक तो सिंपल बेर होता है लेकिन ये थाई एप्पल बेर के नाम से मशहूर है। किसान भाइयों, ये जो थाई एप्पल बेर होता है ये देखने में सेब जैसा नज़र आता है और खाने में जो उसका स्वाद होता है वो बेर जैसा ही होता है। और ये थाईलैंड की फसल है और लगभग 10 साल पहले ये भारत में लाई गई थी, जिससे कि यहाँ के किसान भी इससे ज़्यादा लाभ उठा सकें, ज़्यादा पैसा कमा सकें। इसका जो कलर होता है वो चमकदार होता है, जो साइज़ में है वो जो सिंपल बेर होता है उससे बड़ा होता है। और ये जो थाई एप्पल बेर होता है ये 40 से 120 ग्राम तक इसका वज़न होता है और जो इसमें प्रतिरोधक क्षमता होती है वो सेब के समान ही होती है। इसकी सबसे बड़ी खूबी यही है कि इसकी जो खेती में है कम लागत आती है, कम देखभाल की ज़रूरत होती है, जिसका फल होता है बड़ा होता है, इसीलिए इसकी तुड़ाई में भी खर्च कम होता है और कम समय में ये काफ़ी संख्या में पौधों से इसकी तुड़ाई हो जाती है।
यदि बाज़ार की बात की जाए तो ये बेर की आजकल कई वैरायटियाँ हैं। इनमें जो थाई एप्पल बेर है और कश्मीरी बेर है, इनकी सबसे ज़्यादा डिमांड है। और बेर की ये किस्में देखने में कच्चे सेब जैसी लगती हैं, जो स्वाद में भी खट्टे मीठे होते हैं और इसे किसान का सेब भी कहा जाता है। इसमें कई पोषक तत्व होते हैं और बाज़ार में इसकी भारी मांग है। यही कारण है कि छोटे किसान इसे आजकल ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, इसकी ज़्यादा नर्सरियाँ लगा रही हैं, पौधे लगा रहे हैं, क्योंकि इससे आमदनी बहुत ही ज़्यादा होती है। किसान भाइयों, वैसे तो ये थाईलैंड की वैरायटी है, लेकिन जो भारत की जलवायु है इसके एकदम अनुकूल है। भारत में इसकी खेती जम्मू कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक बड़ी आसानी के साथ की जा सकती है, यानी कि भारत के सभी क्षेत्रों में इसका पौधा उगाया जा सकता है और ये अब तक की सबसे तेज़ी से बढ़ने वाला पौधा माना गया है। इसमें एक पेड़ से यदि प्रतिवर्ष की उत्पादन की बात की जाए तो जब पेड़ छोटा होता है तब भी इससे 40 से 50 किलो फल प्रतिवर्ष लिया जा सकता है। किसान भाइयों, इसके पौधे के लगाने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि जो खेत की तैयारी है उसे अच्छी तरीके से जुताई करें, रोटावेटर से उसकी जुताई करें। इसके अलावा यदि ज़मीन में हम पहली बार जब ये लगाते हैं तो मिट्टी पलट से भी ज़मीन को पलटे ताकि जो नीचे कीट पतंगे होते हैं वे भी नष्ट हो जाएं और पौधे को कुछ हानि न पहुंचाएं। इसमें आप खेत में आवश्यकता अनुसार, जैसे कि आप गन्ना के खेतों में गोबर की खाद लगाते हैं तो वही सड़ी हुई गली गोबर की खाद का भी इस्तेमाल करें और फिर भी लास्ट में रोटावेटर की मदद से अच्छी तरीके से इसकी जुताई करते हैं, जिससे कि गोबर की खाद उसमें आसानी से मिल जाए।
जब हम पौधा लगाते हैं तो पौधे से पौधे की दूरी कम से कम 12 फीट पर रखें और गड्ढों की खुदाई जो करें वे तीन बाई तीन फीट का रखें। किसान भाइयों, जब इसका तीन बाई तीन का गड्ढा खोद लिया जाता है तो उसमें 50 से 60 किलो गोबर की खाद भर दें और भरने के बाद 20 से 25 दिनों तक ऐसे ही छोड़ दें और 25 दिनों के बाद उसमें पौधों की रोपाई करें। वैसे तो इसके लिए सभी प्रकार की मिट्टी अच्छी होती है, लेकिन बलुई दोमट सबसे अच्छी होती है। थाई एप्पल की खेती के लिए जीरो से 50 डिग्री का तापमान जो होता है वो श्रेष्ठ होता है। थाई एप्पल पौधों की जो ऊंचाई होती है लगभग सात से पंद्रह फीट तक इसकी होती है। यदि बगीचे में आप हाइब्रिड थाई एप्पल के बेर के पौधे लगाना चाहते हैं तो लगभग 12 से 15 फीट उनकी पौधे से पौधे की दूरी रखनी चाहिए और इस प्रकार एक बीघे में ये 80 पौधों के लगभग लग जाते हैं। यदि आप इसमें मिश्रित खेती भी करना चाहें तो बेर की जो कतारें होती हैं उसके बीच में बैंगन, मिर्च, टमाटर, मूंग और इस तरीके से आप अन्य फसल भी इसमें उगा सकते हैं। किसान भाइयों, शुरू शुरू में इसमें लगाने में लागत ज़्यादा आती है, लेकिन एक साल के बाद ही ये उत्पादन देना शुरू कर देता है तो लागत में कमी आ जाती है और एक बार पौधा लगाने के बाद ये 20 सालों तक आपको लाभ देता रहता है, यानी कि 20 सालों तक ये फसल देगा आपको। शुरुआत में एक पेड़ से आप 30 से 40 किलो तक ही उत्पादन ले सकते हैं, लेकिन जब ये आगे चलकर बड़ा हो जाता है तो 100 किलो तक बड़ी आसानी के साथ दे देता है। बाज़ार में इसकी कीमत बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही अच्छी मिलती है, तो इस कारण से ये कम लागत में ही आपको ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाता है और किसान भाइयों का रुझान इस ओर ज़्यादा है और किसान भाइयों जिनके पास कम ज़मीन है उनके लिए तो ये वरदान से कम नहीं है। फिर मिलते हैं ऐसी जानकारी के साथ, तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को नमस्कार।